हेलो एवरीवन, छोटी मगर कमाल की cooking tips. पोहा बनाते समय पोहा धोने के बाद उसमें नींबू का रस मिलाएं, पोहा आपस में चिपकेगा नहीं। यदि आप दही वाली ग्रेवी की सब्जी बना रहे हैं तो इसे मध्यम आंच पर ही पकाएं और उसमें उबाल आने के बाद ही नमक डालें। इससे दही फटेगा नहीं और सब्जी भी स्वादिष्ट होगी। चुटकी भर नमक और हल्दी डालकर केला, कच्चा केला को उबालें, केला काला नहीं पड़ेगा। रोटी बनाते समय तवे पर ही नमक डालकर तवा को नमक से रगड़े। ऐसा करने से तवा चिकना हो जाता है और रोटी अच्छी बनती है, तवा में चिपकती नहीं है। मूंग दाल का हलवा बनाने के लिए मूंग की दाल को ज़्यादा नहीं पीसना चाहिए, हल्का दरदरा ही पीसना चाहिए, इससे हलवा दानेदार बनती है। पानी में नमक मिलाकर किचन स्लैब को साफ करें या फिर पोछा लगाएं। इसे घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है और कीड़े मकोड़े दूर रहते हैं। पिसी हुई हल्दी को ख़राब होने से बचाने के लिए उसमें साबुत लाल मिर्च रख दें, ख़राब नहीं होगी हल्दी। प्याज को सिर्फ दो टुकड़ा करके उसे कुछ देर के लिए पानी में भिगो के छोड़ दें, इससे प्याज काटते समय आंखों में आंसू नहीं आएगी। पूरियाँ खस्ती बनानी हो तो उसमें एक एक चम्मच सूजी या चावल का आटा मिलाएं, इससे पूरियाँ बहुत खस्ती बनती है। पराठे को तेल या घी में बनाने के बजाय अगर मक्खन में बनाया जाए तो पराठा काफ़ी स्वादिष्ट बनती है। भिंडी को ज़्यादा समय तक फ्रेश रखना है तो उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल लगा दें, भिंडी बहुत देरी तक फ्रेश रहेगी। राजमा या उड़द की दाल बनाने के लिए पानी में उबलते समय नमक नहीं डालें, जल्दी पकेगी। नमक दाल गलने के बाद ही डालें। चींटी और कॉकरोच को किचन से दूर रखने के लिए कुछ भी काटने के बाद प्लेटफॉर्म को अच्छे से साफ जरूर करें। करी को शाम तक फ्रेश रखने के लिए उसमें आधा नींबू का रस निचोड़ दें। एक चम्मच शक्कर को भूरा होने तक गर्म करें। केक के मिश्रण में इसमें इस शक्कर को मिला दें। ऐसा करने से केक का रंग बहुत अच्छा आता है। सॉफ्ट इडली बनाने के लिए उड़द दाल चावल भिगोते समय ही उसमें आधा कप साबूदाना मिला दें। जब दाल चावल अच्छे से भीग जाए, फूल जाए तो उसे पीस लें। रायता को टेस्टी बनाने के लिए उसमें कसूरी मेथी को क्रश करके डालें, इससे रायता का स्वाद डबल हो जाता है। लाल मिर्च पाउडर को अधिक समय तक सुरक्षित रखने के लिए उसमें हींग का एक टुकड़ा डाल दें, लाल मिर्च खराब नहीं होगी। इसी तरह की cooking tips पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन क्लिक कर ले ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जल्दी से लाइक कर लें।
इजी और पहुँचे।
Stay safe and stay healthy. Thanks for watching.